Hello friend, welcome to my kitchen. आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ कुरकुरे और रसीले jalebi का रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, कम सामान में हम बनाएँगे और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। चलिए शुरू करती हूँ इस रेसिपी को बनाना। जलेबी बनाने के लिए सबसे पहले हम चाशनी बना लेंगे। यहाँ पर मैंने एक पतीला ली हूँ। पतीले में मैं डाल दूँगी करीबन डेढ़ कटोरी चीनी। डेढ़ कटोरी चीनी डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक कटोरी पानी। इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद फ्लेवर के लिए हम डालेंगे थोड़ी सी इलायची। आप चाहे तो इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी फूड कलर। मैं यहाँ पर बेटर में फूड कलर नहीं डालूँगी, इसीलिए मैं पहले चाशनी में ही डाल देती हूँ। अब चाशनी जब तक हो रहा है तब तक हम लोग बेटर की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक बोल ली हूँ और बोल में मैं डाल दूँगी करीबन एक कटोरी मैदा। मैदा डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच घी। अब यहाँ पर मैंने इनो का एक पैकेट ली हूँ। अब इनो का पैकेट को मैं हम डाल देंगे। इनो सबका घर में होता है, इसीलिए मैं इनो डाली हूँ। अगर आपके पास इनो ना हो तो आप थोड़ी सी मीठे वाला सोडा डालिएगा, करीबन एक चुटकी। ज़्यादा सोडा डालने से फिर फटने का डर रहेगा जब आप जलेबी बनाइएगा। अब थोड़ी थोड़ी के पानी डालूँगी, पानी डालकर इसे हम मिक्स करते रहेंगे। एक ही बार में पानी ऐड मत कीजिएगा, थोड़ी थोड़ी करके पानी डालिएगा। कंसिस्टेंसी हमें ज़्यादा ना गाढ़ा चाहिए और ना ज़्यादा पतला चाहिए, इसीलिए थोड़ी थोड़ी करके पानी डालिएगा। देखिए कंसिस्टेंसी हमें ऐसे ही चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। अब इसे हम साइड में रख देते हैं, तब तक देख लेते हैं कि चाशनी हुआ है या नहीं। देखिए चाशनी भी हम लोग का तैयार है। अब गैस बंद करके इसे हम साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई बैठा दी हूँ तेल को गर्म होने के लिए। आप चाहे तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं और बेटर भी हम लोग का दूसरे साइड तैयार है। अब यहाँ पर मैं टमाटर सॉस का बोतल ली हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप दूध के जो थैला आता है उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब बेटर को डाल देंगे। अब कैप लगा देते हैं। अब जलेबी तल लेते हैं। राउंड राउंड करके हमें जलेबी को तलना है और गैस का फ्लेम आप लो टू मीडियम रखिएगा। देखिए जलेबी अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब गरम-गरम जलेबी को हम चाशनी में डाल देंगे और पाँच सेकंड के लिए हम डिप कर देंगे चाशनी में। ज़्यादा देर तक अगर आप चाशनी में रख दीजिएगा तो जलेबी आपका सॉफ्ट बनेगा, इसलिए पाँच सेकंड तक आपको चाशनी में डुबोना है और निकाल लेना है।
अब निकाल लेते हैं jalebi को। सारे jalebi हम ऐसे ही कर लेंगे। ध्यान देने वाली बात यही है कि पाँच सेकंड हमें रखना है चाशनी में। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। हम लोग का jalebi तैयार है। आप भी घर पे बनाइए।